माँ भगवती के चरणों में सादर नमन। बेटे, आज मैं एक प्रश्न आपसे पूछती हूँ। अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि Fortification क्या है और Enrichment जिसको संपन्न करना कहते हैं वो क्या है। अब बता सकते हैं Fortification क्या है, क्या है सुदृढ़ करना और संपन्न करना क्या है? Enrichment. Fortification हिंदी है सुदृढ़ करना, संपन्न करना अंग्रेजी है Enrichment. अक्सर बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं। तो चलो आज मैं आपको बताती हूँ Fortification का मतलब क्या है, सुदृढ़ीकरण का मतलब क्या है। सुदृढ़ीकरण का मतलब है मुख्य खाद्य पदार्थों में, याद रखो, मुख्य खाद्य पदार्थों में कई सारी चीज़ों की कमी होती है। आपको पता है, जैसे अनाज है, गेहूँ है या चावल है, बाजरा है, जौ है, रागी है। तो मुख्य खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए जो क्वालिटी है उसको इंक्रीज करना है, तो और उसमें जो अनुपस्थित तत्व हैं, आपको पता है अनाज में सब तरह की चीज़ें नहीं पाई जाती हैं, कोई भी भोजन कंप्लीट नहीं है एक्सेप्ट मिल्क, दूध के अलावा कोई भी संपूर्ण भोजन नहीं है। एक ही भोजन हमारा है दूध, वह भी छोटे बालकों के लिए। हमारे जैसे व्यक्ति केवल दूध पी करके रहे तो भी उसको सारी शारीरिक पोषक तत्वों की पूर्ति नहीं हो पाएगी। हो पाएगी क्या? नहीं हो पाएगी। तो चलो बताते हैं Fortification क्या है, ध्यान से सुनना। मुख्य खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए उसमें अनुपस्थित तत्वों को मिलाना अथवा, याद रखना दो चीज़ें हैं, अनुपस्थित तत्वों को मिलाना अथवा स्वाभाविक रूप से विद्यमान पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाना, जिससे भोज्य पदार्थों की गुणवत्ता में वृद्धि हो जाए। खाद्य पदार्थों में जैसे गेहूं का आटा है, उसमें हमने मूंगफली का आटा मिला दिया, भुने चने का आटा मिला दिया, सोयाबीन का आटा मिला दिया, उसकी गुणवत्ता बढ़ जाएगी। और इस तरह से बाल आहार तैयार किया जाता है। CFTRI Mysore ने फोर्टिफाई करके स्कूल पूर्व बालकों के लिए, प्री स्कूल गोइंग चिल्ड्रन के लिए कई तरह के आहार तैयार किया है। CFTRI Mysore ने बाल आहार तैयार किया स्कूल पूर्व बालकों के लिए, जिससे कि बढ़ते बच्चों की जो शारीरिक डिमांड है उसके डिमांड के अकॉर्डिंग उनको न्यूट्रिटिव वैल्यू मिल सके। जो अमीर लोग हैं अपने बच्चे को खूब अच्छे से खिला पिला सकते हैं, दूध, दही, अंडा, मांस, मछली, फ्रूट दे सकते हैं। लेकिन आपको पता है भारत एक गरीब राष्ट्र है। इस गरीब राष्ट्र के पास इतने पैसे नहीं हैं, गरीब माताओं के पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने बालकों को भरपेट भोजन भी करा सके। स्लम एरिया में रहने वाले बालकों को देखिए आप, गांव में रहने वाले बालकों को आप देखिए, उनको दो या तीन टाइम दाल, रोटी और सब्जी भी नहीं मिलता है। वैसी स्थिति में आज के महंगाई के टाइम में उनको ये कहो कि आप तो अपने बालकों को फ्रूट खिलाओ, कोई भी फल पचास साठ से नीचे नहीं है। गरीब माताएं हैं, परिवार बड़ा है, इनकम छोटा है, बट नेचुरल है कि वो अपने बालकों को संतुलित और पौष्टिक आहार उपलब्ध नहीं करवा पाते हैं। ऐसी स्थिति में माल्ट आहार जो फोर्टिफाई करके किया हुआ है, फोर्टिफाई करके, वो, वो उनके लिए इम्पॉर्टेंट होता है। इसी तरह से माल्ट आहार, Indian multipurpose food formula A, Indian multipurpose food formula C, Nutro biscuit इन्हीं बालकों के लिए तैयार किए जाते हैं, बढ़ते बालकों के लिए तैयार किए जाते हैं और उनको उपलब्ध करवाया जाता है। तो मैं समझती हूँ आज आपको Fortification क्या है ये समझ में आ गया होगा। Fortification का क्या मतलब है? मुख्य खाद्य पदार्थों में दो या दो से अधिक पदार्थों को मिला देना जिससे उनकी गुणवत्ता बढ़ जाए, या उनमें से जो अनुपस्थित तत्व है उसको मिला दो, अनुपस्थित पोष-, पोषक तत्व है उसको मिला दो, विटामिन खनिज लवण मिला दो, जिससे कि आहार जो है, फूड है, वो सुदृढ़ हो जाए। Fortification इसको कहते हैं। तो चलिए Fortification का जो जहाँ आप अटक रहे हैं वो चीज़ क्लियर हो जाएगा, मैं समझती हूँ हो गया होगा। एग्जाम्पल आपका क्या है? माल्ट आहार सी एफ टी I Mysore तैयार करता है। बाल आहार, Indian multipurpose food formula A, Indian multipurpose food formula C, Nutro biscuit आदि तैयार किए जाते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में।